हमारे नए WWE NXT चैंपियन सा मोजो ने दिखा दिया कि वे NXT के किसी भी सूपर स्टार से नहीं डरते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दिन बिना किसी तरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं NXT चैंपियन समोजो NXT के रिंग में आते हैं और वे बताते हैं कि उन्होंने किस तरह NXT टेक ओवर 36 में केरियन क्रॉस को हडाया और वे ये भी बताते हैं कि वे 3 टाइमस NXT चैंपियन बन गए हैं जो कहते हैं इस बात पर तो सेलिबिरेशन बनती है समोजो तुरंत ओपन चैलेंज रखते हैं जो कहते हैं NXT का कौन सा सूपर स्टार मुझसे फाइट करना चाहता है तो सबसे पहले बाहर आते हैं पीट डन पीडन समोजो के फेस टू फेस आकर खड़े हो जाते हैं पीडन समोजो से कहने लगते हैं जो तु NXT में कितना बार चैंपियन बना है ये मुझे नहीं जानना है और तु अभी विलियम रीगल से बात कर तेरे और मेरे मैच के लिए इसके बाद क्या देखने को मिलता है फॉर्मर मिलियन डॉलर चैंपियन एले नाइट वहां आ जाते हैं और वे जो से कहने लगते हैं जो NXT टेक ओवर में मैंने तेरा फाइट देखा मैच तो कमाल का था लेकिन अगर तु मुझसे फाइट करेगा तो मैं तुझे 10 सकेंड में हडा दूँगा फ्रेंट्स एले नाइट यहां काफी अधिक फेक रहे थे समोजो को मज़ा नहीं आ रहा था तभी वहां काईलो राइली आ जाते हैं और वह एले नाइट से कहने लगते हैं एले नाइट तेरी यह जो चड़ी है न वो बेवकुफ स्टोन कोल्ड स्टीब आस्टीन जैसी लग रही है काईलो राइली एले नाइट का मज़ा कुराने के वाद समोजो से कहते हैं यार जो मेरे को भी उस चैंपियंशिप के लिए एक मैच चाहिए अभी रिच हॉलेंड काईलो राइली पर पीछे से अटेक कर देते हैं और पीड़न समोजो पर अटेक करने के लिए तयार थे लेकिन पीछे से तमाचो चामपा पर अटेक कर देते हैं और Rich Holland तमाचो चामपा पर अटेक कर देते हैं मौका देख एले नाइट समोवा जो पर अटेक करना चाहते थे लेकिन जो ने एले नाइट को रिंग से बाहर फेक दिया और समोवा जो अपने चैंपियनसिप को दिखाते हुए बता दिया है कि वे एनेक्स्टी के किसी भी सूपरिस्टार से नहीं डरते हैं और वे अब अपने नेक्स्ट अपोनेंट के लिए तयार हैं आप एनेक्स्टी में समोवा जो का मैट्स किसके साथ देखना चाहते हैं काईलो राइली, पीट डन या एले नाइट के साथ